Hello, welcome you all to the PW Nursing Wallah. कैसे हो आप लोग? I hope you all are doing very well. कैसे हैं? सबका स्वागत है आरोग्यम बैच में। मैं Ritu Pathak, your obs and gynae faculty, next topic के साथ आपके सामने आई हूं। ऑलरेडी हमारे तीन चार लेक्चर हो गए हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो देख लेना, ठीक है। चलो आज का क्या टॉपिक रहने वाला है, इम्प्लांटेशन एंड placenta. जैसे कि लास्ट क्लास में हमने फर्टिलाइजेशन के बारे में डिस्कस किया था, मींस वहां पे मैंने दो टॉपिक मोस्टली कवर किया इन द लास्ट लेक्चर। क्या कवर किया था dear? What is gamete, what is the structure of gamete, what is sperm, what is ova, ova का स्ट्रक्चर, स्पर्म का स्ट्रक्चर, दोनों का फ्यूजन होता है, फर्टिलाइजेशन कैसे होता है, पूरा प्रोसेस मैंने डिटेल में आपको बताया है। तो गैमेट के बारे में, फर्टिलाइजेशन के बारे में हम समझ चुके हैं। मैंने बताया था नेक्स्ट क्लास में हम implantation and the formation of placenta के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आज की क्लास में हम यही पढ़ेंगे। क्या है हमारा टॉपिक डियर? इम्प्लांटेशन। जो रह गया था लास्ट क्लास में, बस मैं एक ही दो पॉइंट आपको बता पाई थी अबाउट द इम्प्लांटेशन। तो ये पूरा डिटेल में हम डिस्कस करेंगे इम्प्लांटेशन एंड placenta. Placenta का फॉर्मेशन कैसे होता है वो हम थोड़ा सा placenta के बारे में भी इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आज का टारगेट आपको पता चल गया होगा कि क्या करेंगे, इम्प्लांटेशन के बारे में पढ़ेंगे। इम्प्लांटेशन कैसे होता है, ह्यूमन बींग्स में कैसा इम्प्लांटेशन होता है, अगर हम अल्ट्रासाउंड करें तो हमें क्या देखने को मिलेगा, हमें कब पता चलता है, हो मतलब सब कुछ इम्प्लांटेशन के बारे में हम होल पूरा प्रोसेस हम डिस्कस करने वाले हैं। The whole process of implantation discuss करेंगे। Now the origination of placenta, placenta का ओरिजिनेशन कहां से बनता है, placenta कौन सी लेयर इसे बनाने में हेल्प करती है, development of the placenta. और placenta जब डेवलप करता है, कब बनना स्टार्ट होता है, कब कंप्लीट होता है, कितना वेट होता है, मतलब सब कुछ, ठीक है। तो मेन टारगेट रहेगा कि हम ये दो पॉइंट तो कवर करें, ये भी हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो देखते हैं आज की क्लास का टारगेट आपको पता चल गया। टारगेट जब इतना इंटरेस्टिंग है तो क्लास कितनी इंटरेस्टिंग होगी, राइट। तो चलो बढ़ते हैं अपने टारगेट को अचीव करने के लिए। सबसे पहला है इम्प्लांटेशन। लास्ट क्लास में मैंने आपको क्या बताया था कि यहां से फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस बताया था, कहां पे अगर देखो ये डायग्राम मैं बनाऊं यहाँ पे, तो यहां से आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगी कि फीमेल का जो ये रिप्रोडक्टिव ट्रैक है, जो कि एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी में हमने रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ा था, इस रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में कहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है, कहाँ पे इम्प्लांटेशन होता है, कौन सी प्रोसेस, कहाँ पे फीटस का डेवलपमेंट होता है, सब कुछ इसी डायग्राम के अंदर है। देख लो, पूरा बच्चा यहीं पे बनेगा, यहीं बड़ा होगा, सब कुछ, ठीक है, और इसी ऑर्गन यहीं से बाहर निकलेगा। तो क्या हुआ, सबसे पहले क्वाइटस एक्ट में मिलियंस ऑफ स्पर्म को डिपॉजिट किया किया गया और फिर वो यहां से ट्रेवल करते हुए यहाँ से यूट्राइन कैविटी से ट्रेवल करते हुए स्पर्म फेलोपियन ट्यूब में पहुँचा, यहाँ से ओवरी से ओव्यूलेशन प्रोसेस के थ्रू ओवा रिलीज हुआ। ये ओवा कहाँ पे पहुँचा? फेलोपियन ट्यूब में सीलियरी एक्टिविटी के थ्रू। और यहाँ से स्पर्म ने क्या किया, इसको फर्टिलाइज किया। दोनों का फर्टिलाइजेशन कहाँ पे हुआ? एम्पुला, फेलोपियन ट्यूब के एम्पुला वाले पार्ट में क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है। यहाँ पे प्रोडक्ट क्या होते हैं? डिवीजन होता है जाइगोट का, 2 cell, 4 cell, 8 cell, 16 cell structure. और यहाँ से इस प्रोडक्ट को क्या किया जाता है? ट्रेवल करके यूट्राइन कैविटी में डाल दिया जाता है। और यूट्राइन कैविटी में ये जो लेयर है, इनर लेयर, इसे हम क्या बोलते हैं? एंडोमेट्रियम। और ये जो एंडोमेट्रियम की लेयर होती है, ये अपने आप को इस 4 दिन में फुल्ली तैयार करती है, फुल्ली प्रिपेयर करती है फॉर द इम्प्लांटेशन। और फिर जब ये प्रोडक्ट यहाँ पे आता है तो इम्प्लांटेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है सिक्स डे ऑफ फर्टिलाइजेशन। जो मोरुला का स्ट्रक्चर था एक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि लास्ट क्लास में विद डायग्राम मैंने दिखाया था। क्या होगा? ब्लास्टोसिस्ट। क्या बोलते हैं हम उसको? ब्लास्टोसिस्ट बोलते हैं। ब्लास्टोसिस्ट में जो आउटर मोस्ट लेयर होता है उसे ट्रोफो एक्टोडर्म बोलते हैं, ट्रोफोब्लास्ट बोलते हैं। और जो इनर सेल होता है उसे इनर सेल मास बोला जाता है। और इसी से पूरा का पूरा जो है प्रोडक्ट बनेगा, मतलब पूरा बच्चा बनेगा, placenta बनेगा, अम्बिलिकल कॉर्ड बनेगा। और यही एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है किस स्ट्रक्चर से क्या बनता है, वो सब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब इम्प्लांटेशन जब यहाँ पे हमने लिखा है तो मैंने क्या बताया था लास्ट क्लास में, कब स्टार्ट हुआ और कब कंप्लीट हुआ, ये दोनों पॉइंट हम लास्ट क्लास में पढ़ चुके हैं। और इम्प्लांटेशन का जो प्रोसेस है, इम्प्लांटेशन का जो प्रोसेस है ह्यूमन बीइंग में कैसा होता है, इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन होता है इस डेसिडुआ में। और प्रेग्नेंट एंडोमेट्रियम को हम क्या बोलते हैं? डेसिडुआ। यहाँ पे इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन होता है, लेकिन ये मायोमेट्रियम में नहीं जाता, ये मायोमेट्रियम में नहीं जाता। यहाँ पे एक स्पेशल लेयर प्रेजेंट होता है जिसे हम बोलते हैं नीटा बुच लेयर। ये नीटा बुच लेयर क्या करता है? डीप इम्प्लांटेशन को प्रिवेंट करता है। नीटा बुच लेयर जो है इसको मायोमेट्रियम में एंटर करने से प्रिवेंट करता है। तो नीटा बुच लेयर क्या है? एक स्पेशल लेयर प्रेजेंट है जो इस प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शन को लिमिट तय करता है कि यहीं तक आपकी लिमिट है, इससे आगे नहीं बढ़ना है। और अगर ये जो लेयर है एब्सेंट हो गया तो पता ही नहीं चल पाता प्रोडक्ट को कितना डीप जाना है, वो मायोमेट्रियम तक एंटर कर जाएगा। और उसी केस को हम क्या बोलते हैं? Placenta एक्रीटा। और ये norcet 2021 का क्वेश्चन था। तो देख लो क्वेश्चन कहाँ से पूछा जाता है। इसीलिए जो बेसिक होता है ना वो आपको बहुत अच्छे से समझना होता है, क्योंकि अगर आप बेसिक समझ गए तो आगे की चीजें तो आराम से समझ में आपको आ जाएँगी। तो देखो इम्प्लांटेशन का प्रोसेस मैंने क्या बोला, sixth day after fertilization start होगा और ten to eleventh day after fertilization process complete हो जाएगा। ये फर्टिलाइजेशन के बाद की बात है, समझ में आ गया कब स्टार्ट हुआ कब कंप्लीट हुआ। और नेक्स्ट पॉइंट में हम क्या बात करेंगे डियर, नेक्स्ट पॉइंट में हम बात करेंगे जो इम्प्लांटेशन का प्रोसेस होता है वो यूट्रस के वन साइड होता है। और aiims भोपाल का एक क्वेश्चन था मोस्ट कॉमन साइट, तो मैं यहाँ पे बता दूँ most common site of implantation क्या होता है। The most common site of implantation uterus का upper uterine segment, upper uterine, क्योंकि लोअर यूट्राइन सेगमेंट में हुआ। अपर यूट्राइन सेगमेंट कहने का मतलब ये नहीं है कि फंडस में होता है, फंडस में इंप्लांटेशन नहीं होता, अपर यूट्राइन सेगमेंट और लोअर, लोअर में हो गया तो placenta previa हो जाएगा। यूट्रस के अपर यूट्राइन सेगमेंट में होता है, लेकिन aiims भोपाल का क्वेश्चन ये नहीं था कि अपर या लोअर, उसने पूछा था most common site anterior wall of the uterus और posterior wall of the uterus. तो ध्यान से सुनना, यूट्रस का जो पोस्टीरियर वॉल होता है, posterior wall of the uterus, posterior wall of uterus is the most common site. AIIMS Bhopal 2018 में aiims में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, 2018 aiims में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, most common site of implantation upper uterine segment में posterior wall of the uterus is the most common site of implantation. तो यहाँ इंप्लांटेशन का प्रोसेस हुआ, और जो ये इंप्लांटेशन का प्रोसेस होता है यूट्रस के एक साइड में होता है। आपने देखा मैंने यूट्रस के एक साइड में इस प्रोडक्ट को यहाँ पे इंप्लांट करवाया है, जिसे हम बोलते हैं इसेंट्रिक इंप्लांटेशन। क्या बोलते हैं डियर? इसेंट्रिक इंप्लांटेशन, सेंटर से हटके, क्योंकि अगर सेंटर में हमें सेक दिखा तो एक तरह से फॉल्स सेक होता है, जिसे हम, अ, ये मानते हैं कि वो एक्टोपिक pregnancy हो सकता है। समझ में आ रहा है? फॉल्स जेस्टेशनल सेक होगा, क्योंकि जेस्टेशनल सेक क्या होता है, एक साइड में होता है, इसेंट्रिक होता है, सेंटर से हटके होता है। समझ में आ गया? इसेंट्रिक इंप्लांटेशन होगा। दूसरा, जब ये इसेंट्रिक इंप्लांटेशन होता है तो यूट्रस का एसिमेट्रिकल एनलार्जमेंट होता है, जिसे हम साइन क्या देते हैं, यूट्रस का क्या होता है, एसिमेट्रिकल एनलार्जमेंट। अगर इसेंट्रिक इंप्लांटेशन होगा तो यूट्रस कैसा होगा, asymmetrical enlargement, asymmetrical enlargement of uterus, and asymmetrical enlargement of uterus is called as, क्या बोलते हैं हम इसे, पिस्कासिक साइन। क्या बोलते हैं, पिस्कासिक साइन। तो दूसरा क्वेश्चन आपको पॉइंट समझ में आ गया, यहाँ से पूछा जा सकता है पिस्कासिक साइन क्या है। यूट्रस का asymmetrical enlargement of the uterus is called as Piskacek sign. और यूट्रस कैसा इंप्लांटेशन होता है, इसेंट्रिक होता है, सेंटर से हटके होता है, अदर देन द सेंटर होता है, other than the centre, the centre, centre से हटके होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, इसेंट्रिक इंप्लांटेशन बोलते हैं, जिसकी वजह से एसिमेट्रिकल एनलार्जमेंट, पिस्कासिक साइन। अगर सेंटर में हुआ तो हमने क्या बोला, एक फॉल्स सेक, जेस्टेशनल सेक होगा और ये इंडिकेट करेगा इट्स एक्टोपिक pregnancy. समझ में आ गया? समझ में आ गया। तो ये था इंप्लांटेशन के बारे में, इंप्लांटेशन कब स्टार्ट होता है। और ह्यूमन बींग्स में अगर मैं इंप्लांटेशन की बात करूँ इसी इंप्लांटेशन से रिलेटेड, तो ह्यूमन बींग्स में कैसा इंप्लांटेशन होता है, इंटरस्टिशियल इंप्लांटेशन।
इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन होता है। इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन। और इम्प्लांटेशन के टाइम पे जो ब्लीडिंग होती है उस ब्लीडिंग को हम क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? हार्टमन साइन। क्या बोलते हैं डियर? हार्टमन साइन बोलते हैं। ये सब मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि स्टार्ट कब होगा, कंप्लीट कब होगा और ब्लीडिंग होगा तो क्या बोलेंगे। तीन पॉइंट बताया था, बाकी के पॉइंट्स को ऐड कर लेना। मोस्ट कॉमन साइट कौन सा होता है? इम्प्लांटेशन इसेंट्रिक होता है, asymmetrical enlargement of the uterus को पिस्कासिक साइन बोलते हैं। ह्यूमन बींग्स में इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन होता है और इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन का मतलब है कि ये जो प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शस है वो इंटरस्टिशियल में मींस एंडोमेट्रियम में अंदर जाएगा, ऊपर ऊपर नहीं होगा कि ऊपर से ही यहाँ पे लगा हुआ है तो इसे हम सुपरफिशियल इम्प्लांटेशन बोलेंगे, बट ये क्या होता है, डीपली आता है, एंडोमेट्रियम में डीप जाता है। और डीप यहाँ पे एक लेयर मैंने बताया था कि ये और भी ज्यादा मायोमेट्रियम, मान लो यहाँ से मायोमेट्रियम स्टार्ट हो गया, लेकिन मायोमेट्रियम में जाने से जो लेयर इसको बचाता है उस लेयर का नाम क्या है, उस लेयर का नाम क्या है जो मायोमेट्रियम में इसे जाने नहीं देता, उस लेयर का नाम है नीटाबुच लेयर। क्या बोलते हैं इसे? नीटाबुच लेयर बोलते हैं, जो इसके डीप इम्प्लांटेशन को क्या करता है, प्रिवेंट करता है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया what is interstitial implantation, what is, uh, when, uh, implantation started, implantation कब स्टार्ट होता है, कब कंप्लीट होता है, इंटरस्टिशियल इम्प्लांटेशन क्या होता है, समझ में आ गया। पिस्कासिक साइन क्या है, इसेंट्रिक इम्प्लांटेशन होता है, मोस्ट कॉमन साइट क्या होता है, अपर यूट्राइन सेगमेंट में होगा, उस टाइम पे ब्लीडिंग होगा, उसे हम क्या बोलेंगे। ये सारी चीजें मैंने इम्प्लांटेशन के बारे में इंपॉर्टेंट बताया है। अब मैंने बोला था यहाँ पे डेसिडुआ अपने आप को प्रिपेयर करता है, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर हमने पहले तो इसे एंडोमेट्रियम बोला था, but pregnant endometrium is called as decidua. हम प्रेग्नेंट एंडोमेट्रियम को क्या बोलेंगे, the pregnant endometrium is called as endometrium. ये जो प्रेग्नेंट एंडोमेट्रियम है इसे हम बोलते हैं डेसिडुआ। क्या बोलते हैं डियर? डेसिडुआ बोलते हैं। और ये डेसिडुअल रिएक्शन होता है, ये डेसिडुअल रिएक्शन होता है, which hormone is responsible. Decidua अपने आप को मैंने बोला था ना प्रिपेयर करता है फॉर द इम्प्लांटेशन, तो which hormone is responsible for the decidual reaction. आपसे बोला जाएगा इस डेसिडुअल रिएक्शन के लिए which hormone is responsible, which hormone is responsible, कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है जल्दी से बताओ। Which hormone is responsible for the decidual reaction. आप बोलोगे एक हार्मोन हमें सेलेक्ट करना पड़े तो हम प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन को बोलेंगे। Progesterone hormone is the main hormone which is responsible for the decidual reaction. Progesterone is the main hormone which maintain the pregnancy. Progesterone is responsible for the continuity of the pregnancy, क्योंकि प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल अगर डाउन हुआ तो फीमेल को क्या हो जाएगा, एबॉर्शन हो जाएगा, ठीक है, मिसकैरेज हो जाएगा। तो प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन क्या है, मेन हार्मोन है, ठीक है। वैसे ऐसा नहीं है कि बाकी हार्मोन्स इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी भी इंपॉर्टेंट है, बट ये ज्यादा है, ठीक है, यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है।
तो समझ में आ गया प्रेग्नेंट एंडोमेट्रियम को हमने क्या बोला, डेसिडुआ, डेसिडुआ। चलो इम्प्लांटेशन के बारे में मैंने चीजें आपको बता दी किस तरह से होता है। डेसिडुआ के बारे में कुछ चीजें देखना, डेसिडुआ के बारे में मैं कुछ बताती हूँ। डेसिडुआ भी थ्री लेयर्स में अरेंज होता है, जिस बेस से अटैच होता है उसे हम बेसालिस बोलते हैं। जहां ऊपर अगर मैं यहाँ पे डायग्राम बनाऊं तो डायग्राम में देखना ये है हमारा एंडोमेट्रियम, जो अंदर वाली लेयर है इसे आपने क्या बोला, एंडोमेट्रियम, ठीक है। ये एंडोमेट्रियम है, ये एंडोमेट्रियम, और एंडोमेट्रियम में आपने बोला जो प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शस है वो डीपली इम्प्लांट होता है। यही बोला था कि प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शस इस एंडोमेट्रियम में क्या होगा, डीपली इम्प्लांट होगा। तो ये यहाँ पे प्रोडक्ट आ गया। तो प्रोडक्ट के नीचे यहाँ बेस में जो लेयर होगा उसे हम बोलेंगे बेसालिस। जो इसके ऊपर से कैप्सूल बनाएगा उसे हम क्या बोलेंगे, कवर करेगा उसे हम क्या बोलेंगे, कैप्सुलैरिस, ठीक है। और रेस्ट ऑफ द एंडोमेट्रियम, जो बाकी का बचा हुआ एंडोमेट्रियम है, इस एंडोमेट्रियम को हम क्या बोलेंगे डियर, इस एंडोमेट्रियम को बोलेंगे डेसिडुआ वेरा। तो येलो कलर से जो बाकी का बचा हुआ बनाया है इसे हम बोलते हैं डेसिडुआ पेराइटेलिस, ठीक है, या फिर डेसिडुआ वेरा भी बोलते हैं। जो मैंने यहाँ पे आपके रेड कलर से बनाया है इसे हम बोलते हैं डेसिडुआ कैप्सुलैरिस। क्या बोलते हैं डियर, डेसिडुआ कैप्सुलैरिस, जो इसके ऊपर से इसे कैप्सूल बनाता है, ठीक है। और जो बेस में व्हाइट कलर से मैंने ये एरिया बनाया है इसे हम बोलते हैं डेसिडुआ वेसालिस। क्या बोलते हैं, decidua basalis. Decidua basalis is also called as serotina भी बोलते हैं, डेसिडुआ कैप्सुलैरिस को हम रिफ्लेक्सा भी बोलते हैं। अगर इसका दूसरा नाम भी आपको याद रखना है तो डेसिडुआ सीरोटेना भी बोलते हैं हम इसे, और इसे हम डेसिडुआ कैप्सुलैरिस को हम डेसिडुआ रिफ्लेक्सा भी बोलते हैं। तो कहीं अगर नाम आ जाए तो कंफ्यूज मत होना। Decidua basalis is also called as decidua serotina, decidua Uh, capsularis is also called as decidua reflexa and decidua parietalis is also called as decidua vera. समझ में आ गया? तो ये डेसिडुआ को हमने तीन टाइप से डिवाइड किया। जहां बेस से प्रोडक्ट अटैच होता है उसे बेसालिस बोला जाता है, ऊपर से उसके कैप्सूल्स बनाता है उसे कैप्सुलैरिस बोला जाता है, और रेस्ट ऑफ द डेसिडुआ को हम डेसिडुआ वेरा बोलते हैं। तो मुझे लगता है डेसिडुआ की तीन लेयर के बारे में आपको समझ में आ गया होगा। जो मायोमेट्रियम से इस प्रोडक्ट को प्रिवेंट करता है, ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि बताओ उस लेयर का नाम, उस डेसिडुआ को, का नाम जो उस प्रोडक्ट ऑफ कॉन्सेप्शस को मायोमेट्रियम में जाने से प्रिवेंट करता है, तो आप बोलोगे डेसिडुआ बेसालिस बेस में प्रेजेंट होता है। जो इस प्रोडक्ट को यूट्राइन कैविटी से प्रिवेंट करता है, डायरेक्ट यूट्राइन कैविटी में नहीं होता, उसके ऊपर से कैप्सूल्स बनाता है, तो यूट्राइन कैविटी से उस प्रोडक्ट को प्रिवेंट करने वाली लेयर का नाम क्या है, कैप्सुलैरिस। बाकी का रेस्ट का बचा हुआ तो आपको पता चल ही जाएगा डेसिडुआ वेरा है। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो क्वेश्चन कैसे आएगा वो टेक्निक आपको सीखना है। तो टेक्निक मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा, तो इसे लिख लेना, decidua basalis, decidua Capsularis. Capsularis is also called as reflexa, and decidua, decidua parietalis is also called as decidua vera. Decidua parietalis is also called as vera. Decidua vera बोलते हैं इसे, हम रिफ्लेक्सा बोलते हैं इसे, हम सीरोटेना बोलते हैं इसे, हम सीरोटेना बोलते हैं। तो मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा डेसिडुआ के बारे में। डेसिडुआ से कैसे क्वेश्चंस आएंगे ये भी आपको समझ में आ गया होगा। डेसिडुअल रिएक्शन के लिए कौन सा हार्मोन रिस्पॉन्सिबल है ये भी समझ में आ गया। प्रेग्नेंट एंडोमेट्रियम को हम क्या बोलते हैं? डेसिडुआ बोलते हैं। क्यों डेसिडुआ बोलते क्यों है? क्योंकि pregnancy के बाद ये रहने नहीं वाला, ये बाहर आउट हो जाने वाला है, ठीक है। जैसे placenta बाहर चला जाता है वैसे डेसिडुआ ये लेयर भी रप्चर हो जाती है, तो शेड ऑफ हो जाएगा, इसीलिए डेसिडुआ रप्चर हो जाएगा। तो हमने एंडोमेट्रियम को क्या बोल दिया? डेसिडुआ, डेसिडुएट। Placenta को हम क्या बोलते हैं? डेसिडुएट। और, अ, एंडोमेट्रियम को हमने क्या बोला? डेसिडुआ, क्योंकि ये भी क्या हो जाएगा? शेड ऑफ हो जाएगा। चलो, तो मुझे लगता है बताओ इंप्लांटेशन समझ में आया। इंप्लांटेशन में इंपॉर्टेंट चीज अब क्या है? ब्लास्टोसिस्ट। ब्लास्टोसिस्ट कि अब ब्लास्टोसिस्ट के डिवीजन से डिपेंड करता है, डिवीजन ऑफ ब्लास्टोसिस्ट। ये जो मैंने ब्लास्टोसिस्ट बताया था इसका डिवीजन समझना है, डिवीजन ऑफ ब्लास्टोसिस्ट। और ये ब्लास्टोसिस्ट का डायग्राम जो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था, यही था डायग्राम। और इसके अंदर से जो सेल थे उसे हमने क्या बोला था? Inner cell mass. तो वही देखेंगे कि जो इनर सेल मास है, जो इनर सेल मास है और जो ये ट्रोफोएक्टोडर्म, ये क्या था? ट्रोफोब्लास्ट। ये क्या था? Inner cell mass, inner cell mass, ठीक है। अब इनका डिवीजन करें, इस ब्लास्टोसिस्ट का अगर हम डिवाइड करें, क्योंकि यही तो जाके बच्चे का प्रोडक्ट बनाएगा। आपने ये तो समझ लिया इंप्लांटेशन कब स्टार्ट होता है, कब कंप्लीट होता है, इंटरस्टिशियल होता है, ये हार्मोन रिस्पॉन्सिबल होता है, इस तरह की सारी चीजें समझ ली। लेकिन ब्लास्टोसिस्ट के बारे में नहीं समझा कि ये ब्लास्टोसिस्ट का डिवीजन कैसे होता है। दो तरह से हमने बोला ट्रोफोब्लास्ट होगा, ट्रोफोब्लास्ट होगा, और ये जो ट्रोफोब्लास्ट होता है ये भी फर्दर डिवाइड होता है, एक सिंगल लेयर का और मल्टीपल लेयर सेल बनाता है। जो सिंगल लेयर सेल होता है डियर, जो सिंगल लेयर सेल होता है और जो मल्टीपल लेयर सेल होता है उसे हम क्या बोलते हैं? जो मल्टीपल लेयर सेल होगा उसे हम बोलते हैं सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट। याद रखना, जो मल्टीपल लेयर सेल होता है उसे हम क्या बोलते हैं डियर? सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, ट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। तो ट्रोफोब्लास्ट से क्या बना? सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट। और जो सिंगल लेयर की सेल थी, जो सिंगल लेयर की सेल थी, इससे क्या बना? इससे बना साइटोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट। और साइटोट्रोफोब्लास्ट भी देखना, जो नियर बाय डेसिडुआ होता है उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन हो जाते हैं। साइटोट्रोफोब्लास्ट जो नियर बाय डेसिडुआ होगा उसमें फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होगा। अगर मैं इस साइटोट्रोफोब्लास्ट का डायग्राम आपको बनाऊं तो इस तरह से कुछ डायग्राम होगा, इस तरह से कुछ डायग्राम होगा। और जो नियर बाय, यहाँ पे क्या होता है, डेसिडुआ वेसालिस, ध्यान से समझ लेना तो ही चीज समझ में आएँगी। यहाँ पे क्या होता है डियर, डेसिडुआ वेसालिस होता है, और डेसिडुआ वेसालिस के पास जो साइटोट्रोफोब्लास्ट होता है वो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में होता है, और इस फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में जो होता है उसे हम बोलते हैं कोरियोनिक फ्रंडोसम। क्या बोलते हैं? कोरियोनिक फ्रंडोसम। समझ में आया मैंने क्या बताया? The finger like projection present near by the decidua basalis, the finger like projection present near by the decidua basalis, and this structure is called as chorionic frondosum, and chorionic frondosum help in the formation of fetal side of the placenta. और यही कोरियोनिक फ्रंडोसम किसमें हेल्प करता है? Help in the formation of, help in the, help in the formation of, formation of fetal side of placenta, fetal side of placenta. ये placenta का fetal side of the placenta बनाने में हेल्प करता है। तो कोरियोनिक फ्रंडोसम कैसा स्ट्रक्चर है? तो आप बोलोगे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन। कैसा स्ट्रक्चर है? Finger like projection, finger like projection present near by the decidua basalis, near by the decidua basalis. The finger-like projection present near by the projection present near by the decidua basalis is called as chorionic frondosum. इसी को हम क्या बोलते हैं? Chorionic frondosum. और जो स्मूथ सरफेस है, यहाँ पे जो स्मूथ सरफेस है, इसे हम क्या बोलते हैं? कोरियोनिक लीवे। क्या बोलते हैं डियर इसे? कोरियोनिक लीवे। तो आपको पता चल गया होगा दूसरा क्या फॉर्म होने वाला है यहाँ पे, दूसरा क्या फॉर्म होने वाला है डियर? कोरियोनिक लीवे, कोरियोनिक लीवे फॉर्म होने वाला है। और कोरियोनिक लीवे से क्या बनता है? कोरियोनिक लीवे से क्या बनता है? कोरियोन बनता है। कोरियोनिक लीवे से क्या बनता है? कोरियोन। तो अब समझ में आ गया placenta किससे बनता है, कोरियोन किससे बनता है? ट्रोफोब्लास्ट से बनता है। तो अब कंफ्यूज मत होना, ट्रोफोब्लास्ट से क्या बनता है? यहाँ पे fetal side of placenta, placenta बनता है बच्चे की साइड से, और कोरियोन बनता है, समझ में आया। और सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट भी बना जो मल्टीपल लेयर सेल है, ये क्या करता है? हेल्प इन द फॉर्मेशन, इसे हम क्या बोलते हैं? Hormonal unit of placenta.
Hormonal unit of placenta, इसे हम बोलते हैं हार्मोनल यूनिट ऑफ placenta. और ये क्या काम करता है और, और ये क्या काम करता है? Prevent the mixing of maternal and fetal blood, एक तरह से बैरियर की तरह काम करता है। Syncytiotrophoblast act as a barrier, syncytiotrophoblast act as a barrier between maternal and fetal blood. ये दोनों के बीच में बैरियर की तरह काम करता है, दोनों के ब्लड की मिक्सिंग को प्रिवेंट करता है, जिससे मदर का और बच्चे का ब्लड मिलता नहीं है। उन दोनों को मिक्स होने से जो लेयर बचाता है उसका नाम है सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट। सबसे आउटर मोस्ट लेयर होता है और मल्टीपल लेयर सेल होता है, बैरियर की तरह काम करता है, ब्लड की मिक्सिंग को प्रिवेंट करता है। और ये हार्मोनल यूनिट ऑफ placenta है। एचसीजी एचपीएल का सिक्रीशन भी कहां से होता है? यही सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट लेयर से होता है। तो मुझे लगता है ट्रोफोब्लास्ट के बारे में समझ में आ गया। अब बचा क्या है? ब्लास्टोसिस्ट दूसरा किस पार्ट में डिवाइड होगा? Inner cell mass, inner cell mass. और इनर सेल मास को हम नेक्स्ट स्लाइड में देख लेते हैं कि इनर सेल मास से क्या-क्या बनता है और कैसे कैसे डिवीजन होता है। तो इनर सेल मास को अगर मैं यहाँ पे बताऊं कि inner cell mass, inner cell mass is also called as embryoblast. तो पता चल गया होगा, अब नाम ही इसका एम्ब्रियोब्लास्ट है, तो इससे पूरा का पूरा एम्ब्रियो और बच्चा इसी से बनने वाला है। तो इनर सेल मास को अगर हम डिवाइड करें, इनर सेल मास को अगर मैं डिवाइड करूं तो डे सेवन और डे एट, यहां पे क्या होता है, डे सेवन पे जर्म लेयर का फॉर्मेशन होता है, जिसका नाम क्या है, एक्टोडर्म, मीजोडर्म, एंडोडर्म, तीन होते हैं। पढ़ते हो ना, एक्टोडर्म सबसे बाहर, मीजोडर्म सबसे अंदर, एंडोडर्म, इस तरह से लेयर्स होते हैं। तो जब इनर सेल मास में सबसे पहले जर्म लेयर का फॉर्मेशन होता है, अगर आपसे पूछा जाए सबसे पहले क्या होगा, जर्म लेयर का फॉर्मेशन होगा, और सेवेंथ डे पे सबसे पहले बनेगा एक्टोडर्म, और एट्थ डे पे क्या बनेगा, एंडोडर्म। समझ में आया? ये लेयर बन गए, जिसे हम दोनों को एक्टोडर्म और एंडोडर्म को कंबाइंडली हम क्या बोलते हैं, बाइलेमिनल लेयर। क्या बना, बाइलेमिनल लेयर का फॉर्मेशन हो गया। ठीक है, क्या बना, बाइलेमिनल लेयर का फॉर्मेशन हो गया। मतलब अगर ये आपने देखा, ये आपने देखा, ये सेल था, चलो ये पूरा ऐसे नहीं बनाते, सिंपल बना देती हूँ ऐसे, ठीक है। ये तो आप समझ जाओ इस तरह से होता है, बट इसे बनाने में बहुत ज्यादा टाइम लगेगा कि इस तरह से सारे सेल्स अरेंज होते हैं जो आपने बोला है, और इसके अंदर जो लेयर बनता है उसे हम क्या बोलते हैं डियर, बाइलेमिनल लेयर। और बाइलेमिनल लेयर में सबसे पहला जो लेयर बना उसे हमने बोला एक्टोडर्म। ये था एक्टोडर्म, ठीक है, ये एक्टोडर्म बना सेवेंथ डे पे, ठीक है। फिर हमने बोला एट्थ डे पे क्या बन गया, ये एट्थ डे पे क्या बन गया, ये बन गया आपका एंडोडर्म। और इन दोनों लेयर को कंबाइंडली मैंने क्या नाम दिया, बाइलेमिनल लेयर, बाइलेमिनल लेयर, जो कि आठ दिन पे बन के तैयार हो गया। अब आगे क्या होता है, डे एट, डे सेवन पे पता चल गया, डे एट पे पता चल गया। अब हम देखेंगे डे ट्वेल्व पे क्या होगा। डे ट्वेल्व पे क्या होगा, दो कैविटी लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाएगा। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि यहाँ पे जो एक्टोडर्म है, इस साइड से जो कैविटी यहाँ पे बन रहा है, कैविटी लाइक स्ट्रक्चर हो रहा है, इस कैविटी को हम बोलते हैं एमनियोटिक कैविटी। क्या बोलते हैं डियर? एमनियोटिक कैविटी। और जो इस साइड से एंडोडर्म की तरफ से ये जो कैविटी बन रहा है, इस कैविटी को हमने क्या बोला, यॉक सैक। क्या बोला हमने? यॉक सैक। तो आपने बोला डे बारहवें दिन पे क्या हुआ, दो कैविटी के लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हुआ, एमनियोटिक कैविटी और यॉक सैक का फॉर्मेशन हुआ। और यहाँ पे क्या होता है, पीछे पोस्टीरियर साइड से, पोस्टीरियर साइड से क्या होता है, एक लेयर इस तरह से अटैच होता है, इस तरह से एक लेयर स्टॉक की तरह, जो कहते हैं ना स्टॉक होता है ऐसे, तो पीछे की तरफ से स्टॉक की तरह ये लेयर अटैच होता है, इसे हम बोलते हैं कनेक्टिंग स्टॉक। इसको हम क्या बोलते हैं डियर? कनेक्टिंग स्टॉक। और ये कनेक्टिंग स्टॉक जो होता है लेटर ऑन, कनेक्टिंग स्टॉक जो है लेटर ऑन किसका फॉर्मेशन करता है, कनेक्टिंग स्टॉक वाले स्ट्रक्चर से ही क्या बनता है डियर, अम्बिलिकल कॉर्ड। तो आपसे क्वेश्चन डायरेक्ट पूछा जाता है, बताओ अम्बिलिकल कॉर्ड का फॉर्मेशन किससे होता है, ट्रोफोब्लास्ट से होता है या एम्ब्रियोब्लास्ट से होता है? तो आपको याद रखना है एम्ब्रियोब्लास्ट से ट्रो अम्बिलिकल कॉर्ड बनता है, ना कि ट्रोफोब्लास्ट से, जो आप गलती करते हो, ठीक है। तो आपको पता चल गया अम्बिलिकल कॉर्ड का फॉर्मेशन एम्ब्रियोब्लास्ट से होता है, किस स्ट्रक्चर से होता है, कनेक्टिंग स्टॉक वाले स्ट्रक्चर से होता है। और डे ट्वेल्व पे यहाँ पे लिखेंगे दो कैविटी का फॉर्मेशन होता है, डे ट्वेल्व पे दो कैविटी का फॉर्मेशन होता है, amniotic cavity and yolk sac. और इस यॉक सैक को हम बोलते हैं द फर्स्ट हिमेटोपोइसिस, आरबीसी का सबसे पहला formation hematopoiesis first occur in the yolk sac. तो यॉक सैक के बारे में स्टार बना के इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देना कि इस यॉक सैक के बारे में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, the first hematopoiesis, the first hematopoiesis, the first hematopoiesis occur in yolk sac, occur in yolk sac. इस यॉक सैक में ही सबसे पहले हिमेटोपोइसिस होता है। The first hematopoiesis occur in the yolk sac. Later on जाके स्प्लीन में, लीवर में, फिर जाके हमारे बोन मैरो में होता है, बट स्टार्टिंग का पॉइंट अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो याद रखना। बाकी एडवांस लेवल का तो हम एमएसएन में पढ़ेंगे, बट यहाँ का आपको मेन पॉइंट बच्चे में क्या हो रहा है, कैसे स्टार्टिंग में हो रहा है, और धीरे धीरे यॉक सैक साइज में छोटा होता जाता है, एमनियोटिक कैविटी बड़ा होता चला जाता है। समझ में आ रहा है? अरे उसमें बच्चा ग्रो करेगा, जैसे जैसे बच्चा बढ़ेगा तो साइज तो बढ़ना चाहिए ना।
तो यस, यॉक सैक क्या होता है, धीरे धीरे अपने साइज में श्रिंक होता जाता है, छोटा होता जाता है और बाद में जाके गट का फॉर्मेशन कर देता है। तो यॉक सैक का देख लिया आपने क्या हुआ, पहले तो एमनियोटिक कैविटी से भी आपको बड़ा लग रहा है, लेकिन धीरे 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 ये साइज में छोटा होता जाएगा और एमनियोटिक कैविटी साइज में बड़ा होता चला जाएगा। तो लेटर ऑन अगर आपसे पूछा जाए एमनियोटिक कैविटी अपने साइज में इंक्रीज होता जाएगा और यॉक सैक अपने साइज में छोटा होता चला जाएगा। ठीक है, तो ये किसके बारे में था, डे ट्वेल्व पे। अब डे फोर्टीन पे क्या होगा, अब आगे की कहानी कि डे फोर्टीन पे क्या होता है। अब बोलोगे अरे मीजोडर्म क्यों नहीं बना? यस, डे फोर्टीन पे क्या होता है, फॉर्मेशन ऑफ मीजोडर्म। अब किसका फॉर्मेशन हो गया, formation of mesoderm, formation of mesoderm, mesoderm layer का फॉर्मेशन हो गया। इस तरह से तीनों जर्म लेयर बन जाते हैं। आपने देखा ectoderm, endoderm, amniotic cavity, yolk sac, mesoderm का फॉर्मेशन हुआ। तो इस तरह से सारे लेयर्स बन गई और यही तीन लेयर जो होता है एक्टोडर्म, मीजोडर्म एंड एंडोडर्म, इसी तीन जर्म लेयर से पूरे के पूरे बच्चे का फॉर्मेशन होता है। बच्चे का आंख, नाक, कान, गला, फीचर, जितने भी चीजें, सॉरी हेड टू टो जितने भी स्ट्रक्चर बनते हैं वो सब इसी जर्म लेयर से बनते हैं। कौन सा, एक्टोडर्म, एंडोडर्म, मीजोडर्म, इन्हीं से बच्चे का सब कुछ बनेगा, पूरा का पूरा एम्ब्रियो, पूरा का पूरा फीटस जो है उसी जर्म लेयर से डेवलप होता है, जो कि आपको एमएसएन के हर एक स्टेप, हर एक स्ट्रक्चर में बताया जाता है कि इस लेयर से ये बना, कहाँ से, जैसे आपका पिट्यूटरी ग्लैंड किससे बना, रेस्पिरेटरी सिस्टम किससे, जीआईटी किससे, वो सब हर सिस्टम में, एनाटमी में आपको पढ़ाया जाएगा। क्योंकि अगर हम यहाँ पे इसको पूरा कवर करने लग गए तो हमारा सब्जेक्ट और भी ज्यादा बड़ा हो जाएगा। समझ में आ रहा है? फिर भी अगर आप बोलोगे तो नेक्स्ट क्लास में हम इसको डिस्कस करेंगे। बाकी अभी आपको बेसिक चीजें याद रखना है कि ट्रोफोब्लास्ट और एम्ब्रियोब्लास्ट से क्या-क्या बनता है। Placenta किससे बनता है, placenta किससे बनता है बताओ? तो fetal side of the placenta is made up of the trophoblast, जिसमें मैंने साइटोट्रोफोब्लास्ट, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, कोरियोनिक फ्रंडोसम पढ़ाया था, तो वहां डायरेक्ट आंसर जाता है कोरियोनिक फ्रंडोसम। अम्बिलिकल कॉर्ड किससे बनता है, एमनियन किससे बनता है? अरे एमनियोटिक कैविटी यहां से बन रहा है, तो एमनियन भी किससे बनेगा, एमनियन भी इनर सेल मास से बनता है। याद रखना एम्ब्रियोब्लास्ट से ही क्या बनता है, एमनियन बनता है। और कोरियन किससे बनता है, यहां से कोरियन नहीं बनता, कोरियन ट्रोफोब्लास्ट से बनता है। तो एम्ब्रियोब्लास्ट से एमनियन बनता है, ट्रोफोब्लास्ट से कोरियन बनता है, एम्ब्रियोब्लास्ट से अम्बिलिकल कॉर्ड बनता है और ट्रोफोब्लास्ट से fetal side of the placenta बनता है। समझ में आया? इस तरह से जो भी पॉइंट मैंने बताया है इसको लिखते जाना नोटबुक में, तभी चीजें याद होंगी। जो जो छोटे छोटे पॉइंट बता रखे हैं, amniotic cavity, amnion, yolk sac, ठीक है, endoderm, ectoderm, mesoderm, embryo, fetus, सब किससे बनेगा, एम्ब्रियोब्लास्ट से बनेगा। तो ये था division of, division of blastocyst, trophoblast and embryoblast. ठीक है, इस तरह से डिवाइड होगा और सारे स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाएगा। डेसिडुआ के बारे में मैंने आपको बता दिया, तो मुझे लगता है आपको इंप्लांटेशन के बारे में पता चल गया। नेक्स्ट हमारा टॉपिक होगा the formation of placenta, how placenta is form. Placenta के बारे में पढ़ेंगे। इंप्लांटेशन की चीजें तो समझ में आ गई, कैसे इंप्लांटेशन होगा और क्या-क्या चीजें बन रही हैं, क्या-क्या चीजें बन रही हैं। अब placenta कैसे बनता है, ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्या टॉपिक है, placenta कैसे बनता है। अरे बोर तो नहीं हो रहे हो, समझ में आ रहा है ना? हाँ समझ में आना चाहिए। एक अच्छे स्टूडेंट की निशानी क्या है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ, काग चेष्टा बको ध्यानम स्वान निंद्रा तथैव च अल्पहारी गृह त्यागी विद्यार्थिनम पंचलक्षणम। जाग जाओ और बैठ जाओ पढ़ने के लिए, क्योंकि सफलता एक दिन में नहीं मिलती लेकिन एक दिन जरूर मिलती है। इसलिए डेली बेसिस पे जब कंटिन्यूटी मेंटेन करके प्रैक्टिस करोगे तभी जाके अपने आप में निखार आएगा और आप एक डायमंड की तरह चमकोगे वहां पे एग्जाम में। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अरे भाई डायमंड आ जाओ, पढ़ लो, समझ में आ रहा है? नेक्स्ट यहां तक की चीजें समझ में आ गई हैं। अब एकदम फ्रेश ताजा सा placenta आपके लिए लेके आई हूं, जिससे कि आपको placenta के बारे में समझ में आ पाए कि placenta क्या है। और इसी placenta को सबसे पहले मैंने placenta इसलिए दिखाया है कि आपको ये पता चल पाए कि placenta बनता कैसे है। जब चीजों को देखते हैं तो क्यूरियोसिटी, अरे ये ऐसा placenta इतना सुंदर एकदम ताजा placenta बना कैसे, तो वही चीज हम देखेंगे। हेडिंग लगा देंगे placenta. पूरा तो इस क्लास में नहीं कर पाएंगे, placenta दो तीन पार्ट्स में आपको आगे वाली क्लास में पूरा फुल इंफॉर्मेशन मिलेगा, बट हाँ बेसिक कैसे बना और क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होता है वो मैं यहाँ पे आपको बताऊंगी। चलो ठीक है, placenta के बेसिक फीचर्स को देखते हैं। Placenta के तीन इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स होते हैं। ये जो आपको ताजा सा placenta दिख रहा है, ये placenta एकदम एकदम निकाला हुआ है और ये कैसे बना है, यहाँ पे कुछ आपको ये दिख रहा होगा, स्ट्रक्चर भी दिख रहा होगा, विलाई लाइक वो भी मैं बताऊंगी, primary villi, secondary villi, tertiary villi कैसे बनता है, कॉटिलिडन, स्टेम विलाई, सारी चीजें क्या होती हैं मैम, स्टार्टिंग से अगर समझ में आए ना तो एकदम माइंड में क्लियर हो जाएगा, क्वेश्चन भी कर पाएंगे, सब बताऊंगी। सबसे पहले समझना three important characteristics of the placenta. Three important characteristics of placenta, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स है बताओ जल्दी से। यस, थ्री इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होता है placenta का। Placenta कैसा होता है, डिस्क शेप का होता है, तो हम क्या बोलते हैं, डिस्कॉइड placenta. कैसा? डिस्कॉइड, क्योंकि कैसे शेप का होता है, डिस्क शेप का। आपके सामने ही placenta रखा हुआ है, देख सकते हो। दूसरा इंपॉर्टेंट क्लिनिकल फीचर्स क्या है, दूसरा इंपॉर्टेंट क्लिनिकल फीचर है ये डेसिडुएट होता है। अरे देखो placenta, बच्चा निकाला नहीं कि placenta पंद्रह बीस मिनट के अंदर बाहर निकाल के रख दिया। क्यों placenta को अंदर रखेंगे क्या, मदर के यूट्रस में ही placenta को रखेंगे? नहीं रखेंगे, रखा तो बहुत कुछ हो जाएगा वहां पे, वो भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो placenta को डिलीवरी होते ही हम बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। तो इससे हम क्या बोलते हैं, deciduate, because shed off after delivery. Placenta क्या हो जाएगा, placenta shed off after delivery, ठीक है।
और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? डेसिडुएट है, डिस्कॉइड है, समझ में आ गया, डिस्क शेप का है और ये placenta जो है डिलीवरी के बाद शेड ऑफ हो जाता है। थर्ड इंपॉर्टेंट फीचर है हीमोकोरियोनिक, एकदम ब्लडी ब्लडी नेचर का आपको दिख रहा होगा। ये क्या होता है? हीमोकोरियोनिक, मतलब जो कॉरियन वाला पार्ट आपने पढ़ा था ये मैटरनल ब्लड के डायरेक्ट कांटेक्ट में होता है, मैटरनल ब्लड के कांटेक्ट में होता है। और ये कैसे कलर का आपको दिखाई देता है डियर? मैटरनल ब्लड के कांटेक्ट में होता है, आपको ब्लड, ठीक है, कैसे रेड कलर का दिखाई देता है, रेड कलर का दिखाई देता है, इसलिए हम क्या बोलते हैं इसको? हीमोकोरियोनिक। कॉरियन वाला पार्ट मैटरनल ब्लड के डायरेक्ट कांटेक्ट में होगा, रेड कलर का आपको दिखाई देगा, haemochorionic. They are the three important and basic characteristics of the placenta जो कि आपको याद रखना है। समझ में आ गया? तो ये तीन इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स जो मैंने placenta के बारे में बताया है वो आप समझ में आ गया होगा। Placenta के सेंटर से जो निकलता है उसे हम क्या बोलते हैं? Umbilical cord. याद रखना, placenta के सेंटर से क्या निकलता है? अम्बिलिकल कॉर्ड, और इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। और placenta के दो सरफेस होते हैं। Placenta के कितने सरफेस होते हैं? दो सरफेस होते हैं, maternal and fetal surface of the placenta, maternal and fetal surface of the placenta. Next diagram में देख सकते हो, ये जो सरफेस स्मूथ साइनी आपको दिखाई देता है, the smooth shiny and the grey structure, grey structure is called as fetal surface. ये जो आपको दिखाया है ये कौन सा सरफेस है dear? Fetal surface of the placenta. और फीटल सरफेस पे ही क्या होता है? अम्बिलिकल कॉर्ड अटैच होता है सेंटर से, अम्बिलिकल कॉर्ड अटैच होता है सेंटर से। देख सकते हो अम्बिलिकल कॉर्ड कौन से सरफेस पे अटैच होगा? Fetal surface of the placenta. देखने में कैसा लगेगा? Smooth shiny and greyish colour का, smooth shiny and greyish colour का फीटल सरफेस होगा, अम्बिलिकल कॉर्ड सेंटर से अटैच होगा। ये हो गया कौन सा surface? Fetal surface of the placenta. और ये जो एकदम ब्लड के नेचर में एकदम ऐसा ब्लडी नेचर का दिखाई देगा, डार्क रेड कलर का हमें दिखाई देगा, ये जो डार्क रेड कलर का, डार्क रेड कलर का है, मैंने बोला था ना हीमोकोरियोनिक क्यों बोलते हैं, क्योंकि मैटरनल ब्लड के डायरेक्ट कांटेक्ट में होगा, हमें डार्क रेड कलर का दिखाई देगा। तो ये डार्क रेड कलर का कौन सा हो गया? मैटरनल सरफेस। तो दो सरफेस आपने placenta का देखा, दो मुंह देखा ना placenta का, दो सरफेस देखा ना, एक तरफ एकदम ब्लड, एक तरफ स्मूथ एंड शाइनी। तो ये दो सरफेस होते हैं placenta का, maternal surface and fetal surface of the placenta. और यहाँ पे अगर आप देखो तो मल्टीपल हेमरेजिक स्पॉट आपको दिखाई देंगे, इसे हम क्या बोलते हैं? यही होता है functional unit of the placenta, जिसे आप क्या बोलते हो? कॉटिलिडन्स बोलते हो, जिसे आप क्या बोलते हो डियर? कॉटिलिडन्स बोलते हो। तो यहाँ पे आपको जो दिखाई दे रहा है इतने सारे polygonal structures, this structure is called as cotyledons. इसके बारे में हम पढ़ेंगे, कॉटिलिडन्स बोलते हैं। It is called as the structural and functional unit of the placenta. अगर क्वेश्चन आपका ये आ गया what is called as the functional unit of placenta, इसी को हम फंक्शनल यूनिट ऑफ placenta बोलते हैं। समझ में आ गया?
Functional unit of the placenta cotyledons होता है। ठीक है, कितने कॉटिलिडन्स होते हैं? 15 टू 20 इन नंबर्स। वेरी करता है, किसी में 15 होगा, किसी में 18 होगा, तो ये फिक्स नहीं है कि हाँ 15 ही होता है या 16 या 18 ही होता है, एक बता दो, नहीं, ये वेरी करता है, हर फीमेल में वेरी करता है। Placenta का साइज भी वेरी करता है, depend on the weight of the fetus, because weight of the placenta is 1/6 of the baby, baby weight. और एक सेलेक्ट करना हो तो हम 500 ग्राम करते हैं, लेकिन फिर भी अगर बच्चे का वेट दिया है तो हम 1/6 करके उसका वेट निकाल सकते हैं placenta का। ठीक है, अब बोलो मैम ये तो ठीक है, लेकिन आपने बोला था कि placenta का ओरिजिनेशन बताओगे, placenta का ओरिजिनेशन बता-, बताओगे, placenta बना कैसे है, placenta बना कैसे है। यस, तो हम यहाँ पे डेवलपमेंट ऑफ द placenta या ओरिजिनेशन ऑफ placenta करते हैं। ओरिजिनेशन ऑफ placenta कैसे बना है, तो placenta बनता है किसकी हेल्प से? माँ की हेल्प से, मैटरनल, मैटरनल एंड फीटल, दो, दोनों हेल्प करेंगे। मदर और fetus की हेल्प से बनेगा तो हम बोलेंगे जो मदर की हेल्प से बनेगा वो maternal side of the placenta होगा। और मैटरनल साइड से कौन हेल्प करता है placenta को बनाने में और फीटल साइड से कौन हेल्प करता है इस placenta को बनाने में, तो मदर की साइड से हेल्प करता है वही डेसिडुआ वेसालिस। किससे बनता है placenta, बनता कैसे है placenta? तो डेसिडुआ वेसालिस, डेसिडुआ वेसालिस के बारे में मैंने अभी बताया था, जिसे आपने क्या बोला था, सीरोटिना। डेसिडुआ वेसालिस। और फीटल साइड से क्या होगा, फीटल साइड से कौन सा स्ट्रक्चर हेल्प करेगा, तो आप बोलोगे कॉरियोनिक फ्रंडोसम। और ये भी मैंने डायग्राम बना के आपको बताया था, chorionic frondosum help in the formation of the fetal side of the placenta. Decidua basalis and chorionic frondosum help in the development of the placenta. समझ में आया? डेसिडुआ वेसालिस है और यहाँ पे क्या है, कॉरियोनिक फ्रंडोसम है। ये दोनों क्या करते हैं, placenta को बनाने में हेल्प करते हैं। डायग्राम में बता देती हूँ, जैसे ये डेसिडुआ वेसालिस है, मान लो ये डेसिडुआ वेसालिस है और यहाँ पे मैंने बना दिया इस तरह से फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, ठीक है, और ये बना दिया इस तरह से स्ट्रक्चर। तो मैंने आपको बताया था जो डेसिडुआ वेसालिस के पास में, जो डेसिडुआ वेसालिस के पास में फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होता है उसको हम क्या बोलते हैं डियर, कॉरियोनिक फ्रंडोसम। इसको हम क्या बोलेंगे, कॉरियोनिक फ्रंडोसम। इसे हम बोलेंगे कॉरियोनिक फ्रंडोसम। और ये क्या हो गया, डेसिडुआ बेसालिस, ठीक है, डेसिडुआ बेसालिस। और यही दोनों स्ट्रक्चर जब मिलते हैं, यही दोनों स्ट्रक्चर किसका फॉर्मेशन करते हैं, आप बोलोगे यही दोनों मिलके और क्या बनाते हैं यहाँ पे, placenta. तो समझ में आया placenta कहाँ से बना? अरे एग्जाम का क्वेश्चन पूछा जाता है, मैटरनल और फीटल साइड ऑफ placenta, नाम बताओ बच्चे की तरफ से placenta को बनाने में कौन हेल्प करेगा। तो placenta को बनाने में कॉरियोनिक फ्रंडोसम और यहाँ पे decidua basalis help in the formation of placenta. तो ओरिजिनेशन ऑफ placenta या फिर क्वेश्चन पूछा जाता है फॉर्मेशन, Formation of placenta, तो यहीं से placenta का फॉर्मेशन होता है मदर और fetus की हेल्प से। अब क्वेश्चन ये पूछा जाता है मदर कितना पार्टिसिपेट करती है placenta को बनाने में? 20%, fetus का पार्टिसिपेशन 80% पार्टिसिपेशन होता है placenta को बनाने में। अगर हम इसको फ्रैक्शन में लिखें तो कैसे होगा? 1/5 part of the placenta, 1/5 part of the placenta made up by the mother. Mother 1/5 part of the placenta को बनाती है और fetus का कितना part? 4/5 part of the placenta is made up by the fetus. 4/5 part of the placenta is made up by the fetus. तो मुझे बताओ बेसिक ओरिजिनेशन समझ में आया कि कौन-कौन placenta को बनाने में हेल्प करता है। तो यहाँ जो डेसिडुआ वेसालिस बनाता है इसे हम डेसिडुअल प्लेट बोलते हैं और यहाँ पे बेसल प्लेट बोलते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? कोरियोनिक प्लेट बोलते हैं। जो डेसिडुआ वेसालिस बनाता है वो बेसल प्लेट होता है। डेसिडुआ वेसालिस जो बनाता है ये कौन सा होता है? बेसल प्लेट होता है, डेसिडुअल प्लेट होता है। और जो कोरियोनिक फ्रंडोसम बच्चा बनाता है उसे हम बोलते हैं कोरियोनिक प्लेट, कोरियोनिक प्लेट बोलते हैं। और ये अगर पूछा जाए कि बताओ ये कितना सरफेस एरिया ऑक्यूपाई करते हैं, आप दोनों को देखो, चाहे कोरियोनिक फ्रंडोसम हो चाहे डेसिडुआ वेसालिस हो, दोनों सरफेस एरिया सेम ही लेते हैं। दोनों का सरफेस एरिया क्या है? यहाँ पे कोरियोनिक फ्रंडोसम, यहाँ पे डेसिडुआ वेसालिस, दोनों सेम सरफेस एरिया लेते हैं। तो सरफेस एरिया दोनों सेम ही लेते हैं, बट पार्टिसिपेशन पूछा जाए कितना पार्ट बनाते हैं placenta का, वो पूछा जाए, वो क्वेश्चन डिफरेंट होता है। तो ये था basic origination of the placenta and formation of placenta. अब इससे विलाई स्ट्रक्चर बनेगा, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी विलाई का फॉर्मेशन होता है, जो कि मैं नेक्स्ट स्लाइड में आपको दिखाऊंगी। यहां तक कि मुझे लगता है समझ में आ गया होगा what is the basic, what is the basic, कैसे placenta बना, कौन से स्ट्रक्चर से बना। ये स्ट्रक्चर मैंने पहले ही आपको बताया था, ट्रोफोब्लास्ट वाला स्ट्रक्चर है। कौन सा स्ट्रक्चर है डियर? ट्रोफोब्लास्ट का, जो यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन है। साइटोट्रोफोब्लास्ट बता-, बताया था, सिंगल लेयर और मल्टीपल लेयर सेल में होते हैं। सिंगल लेयर सेल जो होता है वहां पे जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शन होगा वो क्या होगा? कोरियोनिक फ्रंडोसम, जो fetal side of the placenta को बनाएगा। और जो ये स्मूथ सरफेस रहेगा, जो ये स्मूथ सरफेस बच जाएगा, इस स्मूथ सरफेस को हम क्या बोलते हैं? दिस स्मूथ सरफेस ऑलरेडी मैंने बताया हुआ है, this smooth surface is called as chorionic laeve. इसे हम क्या बोलते हैं? कोरियोनिक लीवे बोलते हैं। और इस कोरियोनिक लीवे से क्या बनता है? कोरियोन बनता है। क्या बनता है डियर? कोरियोन बनता है। यहां तक मैंने आपको बताया हुआ है। यस, अब देखते हैं आगे, अब देखते हैं आगे। आगे क्या है कि ये तो आपने बता दिया कि placenta का ओरिजिनेशन, बेसिक फॉर्मेशन कहां से हुआ। अब इसके अंदर स्ट्रक्चर आता है, विलाई का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, क्या होता है? विलाई का फॉर्मेशन होता है। तो तीन तरह का विलाई आपको याद रखना है, primary, secondary and tertiary villi. तो मैं डायग्राम के साथ कोशिश करती हूं आपको बताने की, डायग्राम देखना ध्यान से। मैंने बताया ये डेसिडुआ वेसालिस है, ठीक है, ये डेसिडुआ वेसालिस है और यहाँ पे जो स्ट्रक्चर मैंने बनाया है क्या है? कोरियोनिक फ्रंडोसम है, ठीक है। तो इसमें जो सबसे बाहर की लेयर होती है, जो मैंने ये बनाया है, ये सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट है, और इसके अंदर जो लेयर होती है उसे हम बोलते हैं साइटोट्रोफोब्लास्ट। क्या बोलते हैं इसे हम? साइटोट्रोफोब्लास्ट। ध्यान से स्ट्रक्चर समझना कि प्राइमरी विलाई क्या होगा। विलाई तीन टाइप का होता है। अभी मैं सबसे पहले आपको क्या बता रही हूँ, प्राइमरी विलाई के बारे में बता रही हूँ। और प्राइमरी विलाई जो होता है ये एवेस्कुलर होता है। एवेस्कुलर का मतलब इसमें ब्लड वेसल्स नहीं होते हैं, एवेस्कुलर होगा, और इसका formation thirteenth day after fertilization हो जाता है। दो इंपॉर्टेंट चीजें, प्राइमरी विलाई क्या होगा, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी, तीन विलाई होते हैं। सबसे पहले प्राइमरी विलाई कितने दिन पे बना, तेरह दिन पे। प्राइमरी विलाई जो है वो एवेस्कुलर होता है, ब्लड वेसल्स नहीं होते हैं। और यहाँ पे इस स्ट्रक्चर में क्या-क्या होगा वो देखना। ये जो मैंने स्ट्रक्चर यहाँ पे बनाया है ये क्या है, डेसिडुआ। एक बार लिख देती हूँ, बाकी सब में आप लिख सकते हो, डेसिडुआ वेसालिस, डेसिडुआ वेसालिस, ठीक है। और ये जो बाहर वाला स्ट्रक्चर है इसे हम बोलते हैं सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। और जो अंदर ग्रीन कलर का लाइन बनाया इसे हम बोलते हैं साइटोट्रोफोब्लास्ट, ठीक है। तो प्राइमरी विलाई के अंदर दो स्ट्रक्चर होता है, कौन-कौन सा, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट एंड साइटोट्रोफोब्लास्ट, जो तेरह दिन पे बन जाता है। अब अब आएंगे सेकेंडरी विलाई पे कि सेकेंडरी विलाई का भी स्ट्रक्चर बताओ कि अब सेकेंडरी विलाई में क्या होगा। तो यस देखते हैं, सेकेंडरी विलाई, सेकेंडरी विलाई भी कैसा होता है, एवेस्कुलर होता है। कितने दिन पे फॉर्मेशन होता है, सिक्सटींथ डे पे। सिक्सटींथ डे पे ये सेकेंडरी विलाई का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। सेकेंडरी विलाई का फॉर्मेशन हो जाएगा। यहाँ पे सेम वही डेसिडुआ वेसालिस होगा, वो जो स्ट्रक्चर बनाया है वो सेम रहेगा। और फिर जो व्हाइट कलर से बनाया था वो क्या था डियर, वो हमारा सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट था। जो हमने ग्रीन कलर से बनाया था वो हमारा साइटोट्रोफोब्लास्ट था। और यहाँ पे पंद्रहवें दिन पे क्या होता है, जो मदर का, अ, यूट्राइन आर्टरी जो एंडोमेट्रियम को ब्लड सप्लाई करे उसके ब्रांचेस होते हैं स्पाइरल आर्टरी, ठीक है। वो स्पाइरल आर्टरी आके, आके यहाँ पे ओपन हो जाते हैं, ठीक है। और मदर का ब्लड यहाँ पे प्रेजेंट होता है, समझ में आ रहा है, मदर का ब्लड यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इस स्पेस को हम बोलते हैं intervillous space. Intervillous space, intervillous space में क्या होगा, जिसे हम I V S, intervillous space I V S बोलेंगे। यहाँ पे मैटरनल ब्लड प्रेजेंट होता है। क्या प्रेजेंट होता है, मैटरनल ब्लड यहाँ पे प्रेजेंट होता है। और कितने दिन पे, fifteenth day. Fifteenth day spiral artery आके इंटरविलस स्पेस में ओपन होता है। और यहां से पूछा जाएगा कितनी स्पाइरल आर्टरी ओपन होती है, जो ब्रांचेस होते हैं 120 टू 200, ठीक है। फर्स्ट प्रायोरिटी 120 को देना है, ऑप्शन में नहीं है 120 टू 200। ये जो मैंने बोला है, ये जो स्पाइरल आर्टरी यहाँ पे खुल रही है मदर के Branch of uterine artery, the branch of uterine artery is spiral artery. ये स्पाइरल आर्टरी कितनी ओपन होती है, 120 से लेकर 200 आर्टरीज जो है 200 होता है, जो कि यहाँ पे आके ओपन होता है और ये इंटरविलस स्पेस में प्रेजेंट होता है मैटरनल ब्लड, जो कि कितने दिन पे हुआ, फिफ्टींथ डे पे। और एक स्ट्रक्चर यहाँ पे और बनता है लेयर में, जो कि आपको याद रखना है, कौन सा स्ट्रक्चर है, कौन सा स्ट्रक्चर है, तो आप बोलोगे यहाँ तीसरे स्ट्रक्चर का नाम है एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मीजोडर्म, जिसे शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे मैं ई ई एम। देखो बाकी दो स्ट्रक्चर तो मैंने नाम यहाँ पे लिखा है, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट तो होगा ही होगा, ठीक है। जो दो लेयर है सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट, साइटोट्रोफोब्लास्ट, और तीसरा लेयर क्या है, ई ई एम, इसे हम क्या बोलते हैं, extra embryonic mesoderm. Embryonic mesoderm का फॉर्मेशन यहाँ पे एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मीजोडर्म का फॉर्मेशन हो गया है। तो आप सिक्सटींथ डे पे बोल सकते हो क्या क्या हुआ है। मैटरनल ब्लड स्पाइरल आर्टरी आके यहाँ पे ओपन हुआ है और एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मीजोडर्म का फॉर्मेशन हुआ है। इसी तरह से अगर आपको बोला जाए कि बताओ यहाँ पे टर्शरी आर्टरी क्या होगा, नहीं हो रहा है, छोड़ो, तो नेक्स्ट स्लाइड में मैं बता देती हूँ, नेक्स्ट स्लाइड में बता देती हूँ टर्शरी आर्टरी के बारे में। टर्शरी आर्टरी देखना, तो टर्शरी विलाई में प्राइमरी और सेकेंडरी तो समझ में आ गया। नेक्स्ट देखेंगे टर्शरी विलाई। टर्शरी विलाई के अंदर क्या होता है, तो जो आपने स्ट्रक्चर बनाया था कि ये डेसिडुआ वेसालिस होगा, वो तो बना लो डेसिडुआ वेसालिस। इसके बाद मैंने क्या बताया था कि ये आपका क्या है, सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट। सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट के अंदर क्या होता है, साइटोट्रोफोब्लास्ट, ये भी आपने बना दिया था। साइटोट्रोफोब्लास्ट के बाद क्या होगा डियर, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मीजोडर्म, बोलोगे ठीक है मैम बना दिया हमने। इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे फीटल कैपिलरीज का फॉर्मेशन हो जाता है, फीटल कैपिलरीज का फॉर्मेशन हो जाएगा। और फीटल कैपिलरीज का फॉर्मेशन होता है, इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, फीटस का ब्लड। ये क्या है, endothelium of the fetal capillaries. तो तीन स्ट्रक्चर के बारे में मैंने लिखवा दिया है। ये सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट है, ये सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट है, ये साइटोट्रोफोब्लास्ट है, दूसरा कलर ले लेते हैं, ये सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट है, ये साइटोट्रोफोब्लास्ट है, इसके बाद ये एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मीजोडर्म था और उसके अंदर जो कैपिलरीज बना है वो क्या है, endothelium of the fetal capillaries. अब फीटल कैपिलरीज बन गया है तो अब इसके अंदर क्या आ जाएगा, फीटस का ब्लड। तो यहाँ प्रेजेंट होता है फीटस का ब्लड। और आपने देखा कि मैटरनल आर्टरीज जो स्पाइरल आर्टरीज है, ये जो यूट्राइन आर्टरी का ब्रांच है स्पाइरल आर्टरीज, वो आके कहाँ पे ओपन हो रहा है, इंटरविलस स्पेस में। और यहाँ जो ब्लड प्रेजेंट है वो कौन सा है, मैटरनल ब्लड।
तो मैटरनल और फीटल ब्लड की मिक्सिंग को प्रिवेंट करने के लिए कौन-कौन सी लेयर है? अब ना सिर्फ सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट का नाम लोगे, यहाँ पे चार लेयर का नाम मैंने बताया है। सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट तो सबसे आउटर मोस्ट है, फिर साइटोट्रोफोब्लास्ट उसके अंदर है, फिर उसके अंदर एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेसोडर्म है, फिर endothelium of the fetal capillaries है, और फिर इसके अंदर फीटल का ब्लड है। अरे बोलो समझ में आया क्या? तो बोलोगे यस मैम, हमने तो सामने देखा कि ये रहा मदर का ब्लड, ये रहा फीटस का ब्लड। जैसे कि आपने देखा मैटरनल ब्लड और फीटल ब्लड की मिक्सिंग को जो प्रिवेंट करता है, ये बैरियर की तरह काम करता है। तो ये जितने भी लेयर्स मैंने आपको बताया है, ये लेयर किसकी तरह काम कर रहा है? ये लेयर एक तरह से बैरियर की तरह काम कर रहा है। समझ में आया? समझ में आया? बैरियर की तरह काम कर रहा है जो फीटस के ब्लड को और मदर के ब्लड को, जो कि आपके सामने ही दोनों ब्लड है, और ये लेयर उन दोनों के ब्लड को मिक्स नहीं होने देता। तो ये किसकी तरह काम करता है? बैरियर की तरह। तो क्या करेगा, क्या करेगा dear? Prevent the mixing of, prevent the mixing of maternal and fetal blood. Prevent the mixing of maternal and fetal blood. इन दोनों की मिक्सिंग को प्रिवेंट करता है, बैरियर की तरह काम करता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में क्वेश्चन आए तो इस एक लेयर नहीं, सिर्फ सिंसिशियोट्रोफोब्लास्ट नहीं, इन सारे लेयर का नाम आपको पता होना चाहिए। और टर्शरी विलाई को हम क्या बोलते हैं? Tertiary villi is also called as vascular villi, vascular villi बोलते हैं। और इसको हम क्या बोलते हैं डियर? स्टेम विलाई भी बोलते हैं। और अगर पूछा जाए कि इस टर्शरी विलाई का फॉर्मेशन कब हुआ है, तो आप बोलोगे 70 टू 21 डेज पे, 17 से 21 दिन पे इसका क्या हो जाता है? फॉर्मेशन हो जाता है। Very very important point, primary villi, secondary villi and tertiary villi का फॉर्मेशन कब होता है, कितने दिन पे होता है, कैसे बनता है, विद डायग्राम मैंने आपको बताया है। तो मुझे लगता है आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। और 3 से 4 स्टेम विलाई मिलके एक कॉटिलेडन का फॉर्मेशन करते हैं। क्या बताया मैंने? 3 टू 4 स्टेम विलाई, 3 टू 4 स्टेम विलाई मिलके एक कॉटिलेडन, 1 कॉटिलेडन का फॉर्मेशन करते हैं, 1 कॉटिलेडन का फॉर्मेशन करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए एक placenta में कितने कॉटिलेडन्स होते हैं, आप बोलोगे एक placenta के अंदर 15 से लेकर 20 कॉटिलेडन्स होते हैं, 15 से लेकर 20 कॉटिलेडन्स एक placenta के अंदर होते हैं। तो बताओ एक placenta में टोटल कितने स्टेम विलाई होंगे? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। एक placenta में टोटल कितने कॉटिलेडन्स होंगे? तो आप सीधा मल्टीप्लाई कर दो, अप्रोक्सीमेटली 60 स्टेम विलाई। अप्रोक्सीमेटली कितने होंगे डियर? 60 स्टेम विलाई, 60 स्टेम विलाई।
तो एक placenta के अंदर टोटल कितने स्टेम विलाई हो गए? 60 स्टेम विलाई हो गए। एक तीन से चार स्टेम विलाई मिलके एक कॉटिलेडन का फॉर्मेशन, एक placenta में 15 से 20 कॉटिलेडन्स, एक placenta में टोटल स्टेम विलाई अप्रोक्सीमेटली 60 होंगे। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और ये जो कॉटिलेडन्स मैंने बताया है यही क्या है? यही आपका functional unit of the placenta है। Functional unit of the placenta जो कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था। तो मुझे लगता है आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। Placenta का फॉर्मेशन, ओरिजिनेशन ये समझ में आ गया होगा। Placenta अभी खत्म नहीं हुआ है, placenta के बारे में और भी रहस्यमयी बातें जो कि रह गई हैं, क्या वेट कितना होगा, कैसे कौन से सरफेस होते हैं, कितना मेजरमेंट होता है, ये सब हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। Thank you so much for joining this session. Okay, bye bye, take care, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में।